यवतमाल के दिग्रस शहर में चोरियों के मामले बढ़ रहे हैं। जेब कतरों को तो जैसे किसी का डर ही नहीं है। दिग्रस शहर में ऐसी ही एक चोरी की घटना सामने आई है। बेखौफ चोर सुबह करीब 11 बजे के दौरान दुकान से मोबाइल चुराकर बाइक पर बैठकर फरार हो गए।
प्राप्त जानकारी के अनुसार प्रवीण देवराव कोराट जनरल स्टोर के मालिक है। वह सुबह से ही दुकान में बिखरे सामान को समेटने में लगे थे। सुबह 11 बजे चोर जब पहुंचा तो दुकानदार ने उससे पूछा कि क्या चाहिए। चोर ने दुकान मालिक से झूठ बोले कि उसकी मां सामान लेने आ रही है। उतने में ही दुकान के बाहर होंडा कंपनी की ट्विस्टर गाड़ी, येलो कलर की गाड़ी लेकर दो व्यक्ति दुकान के सामने आए। उसमें से एक गाड़ी पर ही बैठा रहा और दूसरे व्यक्ति ने मौके का फायदा उठाया और मोबाइल लेकर गाड़ी पर बैठकर वहां से दोनों चोर भाग निकले। दिग्रस शहर में जेब कतरे चोर, आभूषण चोर, दुपहिया चोर और चौपहिया चोरों के साथ साथ अवैध शराब, स्पिरिट युक्त शराब का भी चलन बढ़ गया है। विश्वसनीय सूत्रों के अनुसार अवैध कारोबारियों के समर्थन के कारण दिग्रस थाना पुलिस अपराधियों पर अंकुश नहीं लगा पाए। यवतमाल जिले के दिग्रस तालुका में भी महाराष्ट्र में से सबसे ज्यादा जेब कतरे हैं। दिग्रस तालुका में जेब कतरों को सेनमारों को भी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। हालांकि सूत्रों का कहना है कि पुलिस प्रशासन को इस सब की जानकारी है, लेकिन आर्थिक फायदे के चलते पुलिस भी इन आरोपियों से हाथ मिलाते हैं। आरोपी द्वारा मोबाइल चोरी करने के 2 से 3 घंटे बाद मोबाइल लॉक हो जाता है, लेकिन क्योंकि वह मोबाइल पासवर्ड मांग रहा था, मोबाइल के मालिक ने उसके नंबर पर कॉल किया, तब मोबाइल चोर ने मोबाइल मालिक का पासवर्ड मांगा। उस समय मुझे मोबाइल वापस करो, नहीं तो 1000 रुपये लेकर दो, ऐसे 8 से 10 कॉल चोर ने रिसीव किए। वादी ने थाने पहुंचकर एक गोपनीय पुलिस अधिकारी से अपनी शिकायत की। उसके बाद पुलिस ने मोबाइल चोर को फ़ोन किया और उससे पूछा कि क्या वह मोबाइल ला सकता है। चोर ने बताया कि वह गजानन मंदिर के पास खड़ा है। वहां जाकर पता चला कि चोर वहां से फरार हो गया। यह सारी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है। शिकायतकर्ता प्रवीण कोराट ने मांग की है कि चोरी की बढ़ती घटनाओं से क्षेत्र में कानून व्यवस्था की स्थिति दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है, उस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। VKB news के लिए यवतमाल से अजीत महेंद्र की रिपोर्ट।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।